स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel genius classes में। मेरा नाम अध्ययन प्रसाद है और आज की मैं ये वीडियो लेके आया हूँ हिस्ट्री के कुछ सजेशंस बताने के लिए कि किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, क्या क्वेश्चन पैटर्न रहेगा, किस तरह से आपको पढ़ना चाहिए, किस पार्ट पे फोकस करना चाहिए ज़्यादा, किस पार्ट पे थोड़ा कम, और किस तरह से आप जो मेरा टारगेट है 95 उसे आप स्कोर कर पाए। ठीक है, ICSE के द्वारा जारी किया हुआ जो सैम्पल पेपर था हिस्ट्री का वो मैंने आज स्क्रीन पे दे चुका हूँ, आप प्लीज़ इसे देखते रहिएगा, ठीक है, और समझिएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी रुकावट, बिना किसी देरी किए। देखिए, मैं कुछ जिस्ट में आपको बताता हूँ हिस्ट्री का क्वेश्चन आया कैसे। एट्टी मार्क्स का क्वेश्चन रहता है, ठीक है, जिसमें से आपको फर्स्ट पार्ट जो रहेगा पार्ट वन, उसमें दो पार्ट, दो सब पार्ट्स रहेंगे। ठीक है, पहला जो रहेगा दस नंबर का हिस्ट्री का सिविक्स रहेगा, वो वन मार्क करके दस क्वेश्चन रहेंगे, दस मार्क्स हो गए। ठीक है, सेकंड पार्ट जो आता है सब पार्ट, वो होगा हिस्ट्री का, हिस्ट्री और कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड मिक्स रहता है, दो नंबर करके आएंगे, दस क्वेश्चन आएंगे जो कि बीस नंबर के होंगे। तो फर्स्ट पार्ट का आपको टोटल हो गया थर्टी नंबर्स। ठीक है, थर्टी मार्क्स जो है वो कंपलसरी पार्ट्स आ जाता है। ठीक है, और हमारा जो सेकंड पार्ट आता है, पार्ट टू जो आता है, वो आपका रहता है फिफ्टी मार्क्स का। ठीक है, जिसमें से फिफ्टी आपका जो फिफ्टी मार्क सॉरी मार्क्स का रहता है, जिसका जिसमें उसका सब पार्ट जो होगा, पहला पार्ट होगा वो सिविक्स का रहेगा। ठीक है, सिविक्स में से तीन क्वेश्चन में से एनी टू आपको करने हैं। ठीक है, देखिए any two from the from this section. ठीक है, एक दो तीन दिया हुआ है। ठीक है, और दूसरा जो पार्ट बी रहेगा <clears throat> उसमें पाँच, उसमें से आपको एनी थ्री करना है, पाँच में से पाँच क्वेश्चन दिए रहेंगे, आपको एनी थ्री करना है। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन पैटर्न। आइए शुरू करते देखते पहला पार्ट में क्या क्या किस टाइप का क्वेश्चन आता है। देखिए, पहला जो पार्ट वन मार्क्स का क्वेश्चन रहता है ना, उसमें आपका क्वेश्चन जो रहेगा शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्वियसली वन मार्क्स का है तो आपको समझ आ ही रहा है। तो उसमें क्वेश्चन ऐसे कॉमन क्वेश्चन क्या क्या आ सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। जैसे पार्लियामेंट में लोकसभा में कितने मेंबर्स होते हैं, फाइव फोर्टी टू होते हैं। ठीक है, राज्यसभा में कितने मेंबर्स होते हैं, टू फिफ्टी होते हैं। ठीक है, प्रेसिडेंट जो है कितने एंग्लो इंडियंस को इलेक्ट करता है, शायद दो है। ठीक है, दो को इलेक्ट करता है। कितने स्पेशल जो मतलब टैलेंट होते हैं ना, आर्ट आर्ट्स फील्ड में वगैरह जिस तरह सेलेक्ट होते हैं, लिटरेचर में वगैरह जो भी है, बारह ठो जो इलेक्ट करते हैं ना प्रेसिडेंट राज्यसभा मेंबर्स के लिए, वो क्वेश्चन आ सकता है कितने स्पेशल टैलेंट के साथ जो इलेक्ट होते हैं कितने होते हैं, बारह ठो होते हैं। ठीक है, और आपका फिर पूछता है अपना फेडरल सिस्टम कितने पार्ट्स का होता है, दो पार्ट का होता है। ठीक है, यूनियन और स्टेट होता है। हाई कोर्ट को क्यों हम लोग कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहते हैं, और इसको रिवर्स कर सकता है, या फिर सुप्रीम कोर्ट को हम लोग कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड्स क्यों कहते हैं। ठीक है, और क्वेश्चन आ सकता है कि क्वेश्चन आवर किसे कहते किसे कहते हैं, फिर ज़ीरो आवर किसे कहते हैं, एडजॉर्नमेंट मोशन किसे कहते हैं। ठीक है, और और एक आता है नो कॉन्फिडेंस मोशन किसे कहते हैं, कोरम किसे कहते हैं, ये सब आएगा डिफाइन करने के लिए एक एक नंबर के, ठीक है। तो आपको ये पार्ट ध्यान से पढ़ना रहेगा, ठीक है। अगर आप कहेंगे तो मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा एक हर चैप्टर के ऊपर। अगर आपको जिस चैप्टर में प्रॉब्लम है आप जस्ट क्वेश्चन कमेंट में मुझे मेंशन करिएगा कि सर इस चैप्टर में प्रॉब्लम है, मैं उस चैप्टर का वीडियो लाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आईसीएसई पूछता है, जैसे राज्यसभा का राज्यसभा का एक्स ऑफिशियल चेयरमैन कौन था, the vice president. This is one of the most favourite question of ICSE. And one more is the who is the presiding officer of the Lok Sabha, ठीक है। तो कौन है, स्पीकर है, ठीक है। अब आपसे पूछ सकता है कि स्पीकर किस तरह सेलेक्ट होते हैं, ठीक है, ये भी पूछ सकता है सवाल आपसे। तो किस स्पीकर किस तरह सेलेक्ट होता है वो भी आपसे एक नंबर में पूछ सकता है, ठीक है। <coughs> ठीक है, और कुछ और यहाँ देखने दीजिए। अब आपको यहाँ पे Sample Paper में क्या क्या दिया हुआ है, difference between council of minister and cabinet minister, one of one of the most question common question जो आ सकता है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और कैबिनेट मिनिस्टर डिफरेंस क्या है। एक कॉमन क्वेश्चन आ सकता है आपका जो होता है कि लोकसभा का जो टेनवर होता है कितने साल का होता है, फाइव इयर्स का होता है। राज्यसभा का जो होता है सिक्स इयर्स का होता है, ठीक है। Please don't don't get confused. और आपसे पूछ सकता है कि सुप्रीम कोर्ट का जो जज रहता है उसका मैक्सिमम एज कितना रहता है, ये पूछ सकता है। हाई कोर्ट का कितना रहता है, ठीक है, ये क्वेश्चंस आ सकते हैं। ये रहे आपके वन वन मार्क्स जो क्वेश्चंस कॉमन कॉमन जो रहते हैं, आपको एटलीस्ट ये सब जानने चाहिए, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब क्या क्या जो कि चैप्टर छोटे कर दिए गए, तो अब आपसे पार्ट में बोल सकता है कि एक डिस्क्रिशनरी पावर क्या है, एक फाइनेंशियल पावर क्या है प्रेसिडेंट का, एक एग्जीक्यूटिव पावर क्या है प्रेसिडेंट का, तो आपसे ये चीज़ आप पूछ सकता है। तो आपको इस थॉरो चैप्टर को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। <coughs> चलिए, तो ये रहा बेसिक्स कुछ क्वेश्चंस आपको किस तरह से आपको समझ आ गया होगा किस तरह से वो पढ़ना है आपको, ठीक है। चलिए अब हमारा क्वेश्चन टू आता है, पार्ट टू, ठीक है, ये जो कि हिस्ट्री और कंटेम्प्रेरी से मिक्स रहता है। इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, देखिए डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो क्वेश्चन है ना, ये one of the most favourite question है आईसीएसई का, ठीक है। देखिए स्पेसिमेन पेपर में भी दिया हुआ है, मेरे ईयर में भी आया था, तो हाई चांसेस है कि आप, आपको इस ईयर में पूछ सकता है, ठीक है। तो प्लीज़ उसे आप ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। आपको जितने भी चैप्टर्स है, जितने भी चैप्टर्स उसमें से क्या क्या पढ़ने पड़ेंगे, कुछ ऑब्जेक्टिव्स है, ठीक है, जैसे खिलाफत मूवमेंट क्या है, ऑब्जेक्टिव्स है उसके, क्विट इंडिया मूवमेंट का ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, पार्टीशन का ऑब्जेक्टिव है। तो जो जो दो दो पॉइंट करके ऑप्शन है वो आपको पढ़ने पड़ेंगे, ताकि आपको यहाँ से दो नंबर क्वेश्चन पूछ सकता है। जैसे कि आप स्पेसिमेन पेपर में देख सकते हो, mention any two objectives of early nationalist, objective पूछ रहा है, ठीक है। By when and whom Bengal was partition, two marks का क्वेश्चन है, ठीक है। Two objectives of all India Muslim League, तो जितने भी ऑब्जेक्टिव्स है या फिर कॉजेज है ये आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि दो नंबर, क्योंकि अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आप बच जाओ लेकिन शॉर्ट में आपको देना पड़ेगा, ठीक है, तो कहीं जाने का रास्ता नहीं है। You have to study, give a thorough reading at least to the whole book, ठीक है। Two causes of Mountbatten, immediate cause of first world war, देख लेना कॉज भरा हुआ है, स्पेसिमेन पेपर कॉज भरा हुआ है, ऑब्जेक्टिव और कॉज भरा हुआ है, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इस टाइप के क्वेश्चन पार्ट टू में आते हैं। अब हमारा आता है कि हमें छोड़ना क्या है या फिर पढ़ना कैसे है, जो मेन पार्ट आता है फिफ्टी मार्क्स, फिफ्टी मार्क्स का, ठीक है।
<coughs> जैसे मैं पढ़ता हूँ सेलेक्टिव स्टडी मेरा रहता है, ठीक है, मेरा थोड़ा बुक रहता है क्योंकि मैं रट्टा मारने में बहुत कमज़ोर हूँ। तो आपका फर्स्ट सेक्शन में जो आता है वो आपका सिविक्स का पार्ट रहता है, इसमें तीन में से आपको एनी टू करना है, ठीक है। तो जो पार्लियामेंट है वो आपका एक क्वेश्चन उसमें से आएगा ही, तो आपको पार्लियामेंट छोड़ के जाना नहीं है। Parliament is an easy chapter, ठीक है, स्कोरिंग चैप्टर, तो आप उसको प्लीज़ छोड़ना नहीं, ठीक है। लेकिन जब प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर जो रहता है ना वो कंबाइन हो जाता है, ठीक है, उससे एक क्वेश्चन आएगा और तीनों जो कोर्ट मिला के एक क्वेश्चन आता है। ये रहे तीन पार्ट्स, ठीक है। क्या गया, एक parliament, president, prime minister and three courts, ये रहा आपका तीन में से एनी टू करना है। तो मान लीजिए अगर आपको पार्लियामेंट तो करना ही है, ठीक है, पार्लियामेंट स्कोरिंग है वो उससे आप बच नहीं सकते, वो करना ही है, आएगा ही। लेकिन मान लीजिए अगर आपको प्रेसिडेंट से और प्राइम मिनिस्टर में प्रॉब्लम है तो आप कोर्ट्स पढ़ के चल जाओ। अगर आपको कोर्ट में प्रॉब्लम है तो आप प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर पढ़ो, ठीक है, यहाँ पे आप छोड़ सकते हो। लेकिन तब भी वन मार्क्स में आपको पढ़ना पड़ेगा, ये नहीं कि आप पूरा पढ़े ही नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वन मार्क्स में तो कंपलसरी बात आपको करना ही पड़ेगा, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चंस में क्या है, आप बच सकते हो, ठीक है। ये आपकी चॉइस है कि भाई हम प्रेसिडेंट को एकदम थॉरो पढ़ के जाए ताकि लॉन्ग में हम पूरा मारे, तो कोर्ट को आप ठीक है रीड कर सकते हो, लेकिन अगर कोर्ट को अगर आप थॉरो पढ़ते हो तो आप प्रेसिडेंट को रीड कर सकते हो, ठीक है। आप पे डिपेंड करता है चॉइस करना है कौन सा आपको ईजी लग रहा है। लेकिन पार्लियामेंट मेरा मानिए please please give it a thorough reading, ठीक है। पार्लियामेंट को आप पूरा चार्ट रट के, आपको एग्जांपल्स यहाँ पे स्पेसिफिक पेपर में दिया हुआ है, पार्लियामेंट देखिए दिया भी वहाँ पे, legislative powers, financial powers, control over executive, president का दिया, reasons for indirect election, indirect election president का क्यों होता है, मैं आपको एक रफ एग्जाम्पल, रफ डेफिनेशन देता था क्यों होता है, रीज़न दे देता हूँ। देखिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और प्राइम मिनिस्टर कौन इलेक्ट करता है, हम इलेक्ट करते हैं, मोदी जी को हमने इलेक्ट किया है, ठीक है, लेकिन प्रेसिडेंट को तो हमने इलेक्ट नहीं किया। अब क्यों नहीं किया ये आपको बताता हूँ। अगर प्राइम मिनिस्टर को भी हम इलेक्ट करें और प्रेसिडेंट को भी हम इलेक्ट करें तो फिर डिफरेंस क्या रह गया, कोई डिफरेंस नहीं रह गया। इसका मतलब दोनों से इक्वल पावर के हो गए। जब दोनों इक्वल पावर के हो गए तो फिर क्या होगा, क्लैश हो जाएगा पावर का, ठीक है। क्योंकि देखिए हर किसी का घर, आपका घर में भी हेड एक रहता है, कंट्री का भी हेड एक रहेगा। अगर दोनों सेम पावर के साथ आ जाए तो दोनों में तो क्लैश हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए क्या होता है, प्रेसिडेंट जो प्राइम मिनिस्टर जो होता है, जो मेन पावर रहता है, जो कि मेन कंट्री को चलाता है, उसे हम इलेक्ट करते हैं क्योंकि उसे हमारे, हमारे लिए काम करना है। और प्रेसिडेंट जो होता है वो उसका कोई पावर एक्चुअली रहता नहीं है, ठीक है। तो उसको क्या करता है, वो लोग ही इलेक्ट कर लेते हैं। एम एल एज जो members of legislative assembly, question आ सकता है वन मार्क्स का, who elects the president, members of legislative assembly, M L As, ठीक है, इलेक्ट करते, इसीलिए उनका इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। अगर डायरेक्ट दोनों का हुआ तो दोनों का तो पावर सेम हो जाएगा ना, कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। तो अलग करने के लिए एक डायरेक्ट इलेक्ट होता है, एक इनडायरेक्ट इलेक्ट होता है, ठीक है। आपको मैं ब्रीफ दे दिया, आप रीड कर लेना, आपको समझ आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या था, emergency, emergency powers, procedure of removal. Procedure of removal is a very important question, ठीक है। इंपीचमेंट कैसे किया था प्रेसिडेंट का, प्रेसिडेंट को आप जल्दी हटा नहीं सकता, अगर वो ओथ ले लेता है तो पाँच साल तक उसको हटा नहीं सकता जब तक एक डायरेक्ट उस पर एलिगेशन न लग जाए, ठीक है।
चलिए <clears throat> ये रहा आपका कोर्ट का part, advisory function, custodian of fundamental rights, judicial review. जो कोर्ट पढ़ेगा उसको इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। वो सिलेबस में दिया हुआ है आपको क्या क्या पार्ट आ रहा है, आप सिलेबस होगा तो सिलेबस का भी लिंक मैं डाल दूंगा और इस क्वेश्चन का भी लिंक मैं डाल दूंगा, आप देख लेना, ठीक है। क्वेश्चन सिलेबस आपको पता ही होगा, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं सेक्शन बी में। बच्चों यहाँ पे मैं सबसे आपको बड़ा <clears throat> एक टिप दूंगा, लेनी नहीं लेनी आपकी मर्ज़ी, ठीक है। जो मैंने किया मैं आपको बता दे रहा हूँ, बाकी आपकी मर्ज़ी। पांच क्वेश्चन आते हैं जिसमें से आपको तीन करने हैं, ठीक है। ये तो आपको क्लियर हो गया, पांच में से तीन आपको करने हैं। तो अब कौन सा तीन मैं करूँ? चैप्टर तो भाई बारह हिस्ट्री के है और वहाँ पे शायद तीन या चार कंटेम्प्रेरी के है, ठीक है। उसमें से आपको सिर्फ एनी थ्री करना है, इतने में से आप क्या करो मैं आपको बताता हूँ। पांच क्वेश्चन आते हैं सेक्शन बी में, दो रहते हैं कंटेम्प्रेरी में, ठीक है। कंटेम्प्रेरी के रहते हैं दो चैप्टर, आ रहे कितने हैं, तीन चैप्टर आ रहे हैं। इस <coughs> दो कंटेम्प्रेरी के श्योर रहने वाले हैं। आप क्या करना, आप इस तीन कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड को एकदम रट्टा मार के चले जाओ, तीन कंटेम्प्रेरी को रट्टा मार लो। तो इससे क्या हुआ, दो आपका श्योर आ गया, भाई दो नम दो क्वेश्चन तो मैं श्योर मार रहा हूँ। अब हिस्ट्री में से आपको एक छूना रहेगा, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है हिस्ट्री का है, सेवन जो है हिस्ट्री का है, एट भी हिस्ट्री का, लेकिन नाइन और टेन देखिए, नाइन क्या है सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ये है यूएन। तो क्या हुआ, दो क्वेश्चन आ गया कंटेम्प्रेरी का, तो भाई जो दो कंटेम्प्रेरी रट के चला जाएगा वो तो ये दो क्वेश्चन आराम से कर लेगा, है ना। तो दो हो गया, बचा एक। तो अब एक उतने में से जो आप थॉरो रीडिंग चैप्टर से करोगे तो आपका मैच करना ही एक है, ठीक है, समझ गए ना। दो तो आपका तो श्योर हो गया। अगर आप कंटेम्प्रेरी ठीक से नहीं पढ़ते तो आपको बारह का बारह ठीक से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, बारह का, ताकि आप जो बचा हुआ तीन है, तीन में से तीन ही मारना ज़रूरी है पड़ेगा, क्योंकि आपने तो कंटेम्प्रेरी ठीक से पढ़ा नहीं है, ठीक है। तो मेरा राय मानिएगा, कंटेम्प्रेरी जो तीन चैप्टर है उसको आप थॉरो रीडिंग कर लीजिएगा, एकदम होगा तो रट्टा मार लीजिए, क्योंकि सिलेबस कम हो गया, बहुत कम हो गया है, ठीक है, बहुत चीज़ काटा हुआ है, ठीक है। अगर आप कहूँगा, अगर आप कमेंट में सेक्शन में कमेंट सेक्शन में लिखोगे तो मैं कंटेम्प्रेरी का एक अलग से वीडियो बना दूंगा, क्या क्या पार्ट आ रहा है, क्या नहीं आ रहा, कैसे याद करना है, ठीक है, या मैं आपको समझा भी दूंगा कि क्या क्या हो रहा है इसमें, ठीक है। अगर आपको चाहिए होगा तो प्लीज़ मुझे बताना। तो ये हो गया। <clears throat> एक फ़ोटो के साथ वाला क्वेश्चन ज़रूर आता है, मेरे टाइम में भी आया था, मेरे टाइम में शायद शायद 2017 का बैच में, मतलब याद नहीं आ रहा, लेकिन एक मॉन्यूमेंट के ऊपर था कि मॉन्यूमेंट किसने बनाया, कहाँ बनाया, कब बना, ठीक है। फिर उसके उसी चैप्टर रिलेटेड आया था। जैसे यहाँ पे जो फोटो आपको दिख रहा है ये दांडी मार्च का है, दांडी मार्च का है ना गांधी जी का, तो उस चैप्टर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है शायद है, हाँ उसी उसी चैप्टर से ही है। एक ऐसा क्वेश्चन ज़रूर आता है, तो प्रिपेयर रहिएगा आप, ठीक है।
<clears throat> और यहाँ रहे छः और सात नंबर क्वेश्चन, ठीक है, जो कि आपको चैप्टर्स, देखिए हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है ना बच्चों, आपको पूरा बुक तो पढ़ना ही है, ठीक है। आप सोचोगे मैं बोलता कभी सेलेक्टिव कभी पूरा बुक, देखिए अगर आप सोचोगे कि हम लॉन्ग क्वेश्चन में आप ऑप्शन है तो आप दो नंबर के क्वेश्चन में फंस जाओगे, दो नंबर में पूरा पढ़ने जाओगे तो आपको पूरा पढ़ना पड़ जाएगा, ठीक है। तो आप लॉन्ग में भले थोड़ा बच सकते हो लेकिन शॉर्ट में फिर आप फंस जाओगे। तो इसका मतलब है कि आपको थॉरो रीडिंग पूरा बुक का देना ही रहेगा। हिस्ट्री में आप हिस्ट्री को आप ज्योग्राफी की तरह नहीं ले सकते कि भाई वहाँ पे गया दस में से पाँच करने हैं तो पाँच मैं छोड़ देता हूँ, पाँच कर लेता हूँ, ऐसा हिस्ट्री में नहीं होता, ठीक है। I you have to give a thorough reading of the whole book, whole syllabus, I mean not the whole book, whole syllabus, ठीक है। आइए अब मैं थोड़ा बुक खोल के आपको दिखा देता हूँ, अ, मेरा हिस्ट्री का बुक से कि क्या क्या इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप ज़रा अगर होगा तो आप मार्क कर लीजिएगा, ठीक है, जो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है, जो मैंने पढ़ा था या फिर सिलेबस के थ्रू ही मैं बता रहा हूँ। <clears throat> तो पहला चैप्टर जो है सिविक्स का है, ठीक है। आप यहाँ पे क्या कॉम्पोजिशन ऑफ लोकसभा पढ़ लीजिएगा, जैसा मैंने कहा था 552 है, सॉरी नॉट 542, 552 है, ठीक है। इफेक्टिव स्ट्रेंथ कितना 545 है, ये सब आप पढ़ लीजिएगा, एक नंबर क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है। क्वालिफिकेशन ऑफ मेंबर्स आ सकता है, लोकसभा में पार्लियामेंट वाला क्वेश्चन में दे देगा what are the qualification of Lok Sabha, तीनों पॉइंट लिखने हैं तीन मार्क्स के लिए, ठीक है। देखिए जितना मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा उतने पॉइंट ही लिखने हैं, ये बात आप याद रखना, जितने मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा उतने ही पॉइंट लिखने हैं। अगर किसी में पाँच पॉइंट है और मार्क्स तीन है तो आप तीन ही लिखो, you will get the full marks. पाँच याद है तो पाँच बहुत अच्छा बात है, कभी मना नहीं कोई करता कि कम लिखना, कम नहीं लिख सकते आप, बस ज़्यादा लिख सकते हो, ज़्यादा में कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं। ज़्यादा लिखने से फ़ायदा ये है कि अगर कोई पार्ट गलत होगा तो नेक्स्ट पार्ट को वो ले लेगा। मान लीजिए मेरा पॉइंट थ्री गलत है और मेरा पॉइंट फोर सही है तो पॉइंट फोर को लेके वो फुल मार्क्स दे देगा आपको। ये आईसीएसई का रूल है, ठीक है, इस बात की टेंशन मत लीजिएगा आप। क्या यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन आपको तीनों पॉइंट याद कर लेना होगा, ठीक है। <clears throat> टर्म्स ड्यूरेशन जैसे कि मैंने कहा था लोकसभा में कितने टर्म, फाइव ईयर्स का टर्म होता है, ठीक है, याद कर लीजिए। कोरम क्या होता है, वन वर्ड डेफिनेशन में आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। Question hour, zero hour, impeachment motion, no confidence, no confidence motion क्या होता है, मतलब जब आप जब no confidence no confidence motion एक क्वेश्चन आ सकता है, कौन राइज करता है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, किस, ठीक है। मान लीजिए Rahul Gandhi leader of the opposition है, तो वो अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन बिल उठाते हैं कि मेरे को भरोसा नहीं है कि सरकार काम ठीक से कर रही है या देश को भरोसा नहीं है कि ये गवर्नमेंट ठीक से काम कर रही है, और अगर नो कॉन्फिडेंस बिल पास हो जाता है तो वो सरकार को उसी वक्त रिज़ाइन करना पड़ेगा, मोदी जी को उसी वक्त रिज़ाइन करना पड़ेगा। This is called no confidence. I hope I have no confidence on the government, the people of India has no confidence on the government, ठीक है। क्लियर हो गया आपको ये पार्ट है। स्पीकर ऑफ द लोकसभा कैसे इलेक्ट होता है आपको मैंने बताया था। स्पीकर ऑफ द लोकसभा का मैं आपको एक ब्रीफ दे देता हूँ। Speaker of the Lok Sabha is the member of the parliament, okay. वो क्या होता है, जैसे मान लीजिए क्लास का एक हेड आपका इलेक्ट होता है ना, कि क्लास में भाई हेड कौन होगा, दो लड़के खड़े होते हैं, सर मुझे होना, सर मुझे होना, ठीक है।
अब दो लड़के तो हो नहीं सकते, एक ही कौन है। सर बोलेंगे ठीक है भाई सामने आ जाओ, और पूरा क्लास का वोटिंग होगा। तो जो लड़का मेजोरिटी वोट पाता है वो क्या हो जाता है, क्लास का हेड हो जाता है। सेम चीज़ यहाँ पे है कि <clears throat> दो ब-, दो बंदे खड़े हुए, दो मेंबर्स खड़े हुए कि भाई you and you will be, any one of you are going to be the speaker. अब कैसे होगा, अब वहाँ पे एक बीजेपी का हो गया मान लीजिए खड़ा हो गया, एक कांग्रेस का खड़ा हो गया, ठीक है, एनी पार्टी, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। तो अब क्या होगा, वोटिंग होगा। तो जिस पार्टी की मेजॉरिटी रहेगी वही पार्टी का स्पीकर होगा, ऑब्वियस सा बात है। अगर आपका फ्रेंड खड़ा है इलेक्शन में तो आप उसे ही वोट दोगे ना। तो बीजेपी का मेजॉरिटी ज़्यादा सभी जानते हैं, 330 सीट में एनडीए बैठी हुई है, तो वो वोट करेगा, तो जिसको वो वोट करेगा वो स्पीकर बन जाएगा। तो वही ओम बिरला सर जो है वो बीजेपी के मेंबर है and is the speaker of the Lok Sabha, ठीक है। कैसे इलेक्ट होता है आपको समझा गया। He is the member of the Lok Sabha, he is the member of the Lok Sabha, but he is elected through the voting, ठीक है, of the people, majority vote, majority vote, ठीक है। <clears throat> फर्स्ट वुमेन स्पीकर का ज़रूरत नहीं है, पूछेगा नहीं, ठीक है। सिलेक्शन ऑफ स्पीकर आप पार्ट आपको पढ़ लेना होगा, ठीक है। और यहाँ पे और, और तो कुछ उतना कुछ खास है नहीं। हाँ, राज्यसभा, राज्यसभा कितना मेम कॉम्पोजिशन पढ़ना है आपको, मैनर ऑफ इलेक्शन पढ़ना है, क्वालिफिकेशन मेंबर हर चीज़ का, हर, हर लोकसभा राज्यसभा जो भी है आपको क्वालिफिकेशन जरूर पढ़ना है, किस तरह से क्वालिफाई होता है पढ़ने के लिए, ठीक है। प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है लोकसभा के। 12 मेंबर्स आर इलेक्टेड यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए 12 members are nominated by the president who have special knowledge और practice experience in matter such as literature, science, art and social service, ठीक है। यही पार्ट मैंने बोला था। और दो एंग्लो इंडियन को इलेक्ट करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन दो, एक जो 1 मार्क्स का क्वेश्चन इसमें आ सकता है, ठीक है। और तो यहाँ पे कुछ है नहीं, privilege and members of parliament उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, सिलेबस में है नहीं शायद, आप देख लीजिएगा। मैं आपको बस ब्रीफ आइडिया दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये लोकसभा राज्यसभा मेन खत्म हो गया। अब आता है आपका president, qualification of president, qualification जैसे मैंने कहा था वो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। प्रोसीजर ऑफ इम्पीचमेंट जो है पॉइंट है वो आपको थोरो रीड, थोड़ा लर्न करना पड़ेगा क्या है। <clears throat> इनडायरेक्ट इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट क्यों होता है, सैम्पल पेपर में भी क्वेश्चन है, ठीक है। इम्पीचमेंट वाला भी सैम्पल पेपर में क्वेश्चन, मतलब these are few important question that are the high chance of coming, please read it, okay. Electoral college and votes and value of votes, दो पॉइंट है, इसका मतलब दो मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है। समझ रहे हो ना आप। Electoral college and value of vote में दो पॉइंट है, इसका मतलब दो मार्क्स का क्वेश्चन में वो आ सकता है, तीन मार्क्स का नहीं, क्योंकि दो पॉइंट है ना, दो क्वेश्चन, दो मार्क्स के क्वेश्चन में वो आएगा, ठीक है। आप उसे याद कर लीजिएगा अच्छे से। <clears throat> अब पोजीशन पावर जो सिलेबस में दिए गए हैं, मेरे हिसाब से आपका एग्जीक्यूटिव पावर्स आ रहे हैं, लेजिस्लेटिव पावर्स आ रहे हैं और आपका डिस्क्रिशनरी पावर, इमरजेंसी पावर, ये चार है। तो आपको ये चारों में से, जैसे मैंने देख रहा हूँ यहाँ बुक में, एग्जीक्यूटिव पावर में आपका पाँच पॉइंट है, तो आपका मार्क्स आ सकता है, चार मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है। तो you have to learn at least four points, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि थ्री मार्क्स का में आएगा, फोर मार्क्स का में भी दे सकता है एग्जीक्यूटिव पावर, एग्जीक्यूटिव पावर्स। देखिए यहाँ दिया हुआ है ना, शायद आपको दिखाता हूँ, रुकिए कहाँ गया, हाँ कंट्रोल देखिए, कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव दे ही दिया देखिए यूनियन पार्लियामेंट में, अच्छा सॉरी प्रेसिडेंट वाला पार्ट में, तो <clears throat> जैसे कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव वहाँ पे पार्लियामेंट में दे दिया, तो यहाँ भी दे सकता है एग्जीक्यूटिव पावर्स। तो चार मार्क्स का मतलब मतलब आपको चार पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है। पॉइंट्स कितने हैं, पाँच, तो आप any four you can learn, five कर लो तो well and good, okay. Legislative powers में यहाँ पे मैं देख रहा हूँ छः पॉइंट है, you have to learn at least four. Four क्यों? क्योंकि फोर फोर मार्क्स क्वेश्चन में ये डाल सकता है, ठीक है। अब रिस्क मत लेना, एक चा, चार हमेशा लर्न करके जाओ, पाँच लर्न कर लो तो आप ही का भला ही है, ठीक है। मिनिमम चार यू हैव टू लर्न, ठीक है। डिस्क्रिशनरी पावर आपको पढ़ना पड़ेगा, चार पॉइंट सेम। इमरजेंसी पावर है, यहाँ पे कितने पॉइंट, एक दो तीन, तीन पॉइंट है, मतलब तीन मार्क्स क्वेश्चन में ही आएगा ये, ठीक है। देखिए इमरजेंसी पावर यहाँ भी दिया हुआ है, तीन मार्क्स क्वेश्चन, बिकॉज तीन मार्क्स, तीन को तीन पॉइंट्स है तो तीन मार्क्स का क्वेश्चन, ओके। चलो बढ़िया। अब हमारा यहाँ पे आता है prime minister, very important. Appointment of prime minister कैसे होता है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। Prime minister and its cabinet बहुत इंपॉर्टेंट है। काउंसिल और कैबिनेट में डिफरेंस आपको यही मिलेगा, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। Distinction between council of ministers and cabinet question मैंने दिखाया था आपको, ठीक है, ये आपको लिखना है। अगर दो मार्क्स में आए तो दो पॉइंट, तीन मार्क्स में आए तो तीन पॉइंट, चार मार्क्स में आए चार पॉइंट, ठीक है। आपको ऐसे पढ़ना है और इस चैप्टर में कुछ नहीं, बस निकल जाओ, काफ़ी है। अब जुरिस्डिक्शन में क्या, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन क्या है, एप एपेलेट जुरिस्डिक्शन क्या है, ये सब आपको कोर्ट में पढ़ना पड़ेगा। अपॉइंटमेंट ऑफ जज कैसे होता है, क्वालिफिकेशन मैंने बोला था हर चीज़ का क्वालिफिकेशन आपको पढ़ के जाना है। टर्म इन ऑफिस, ठीक है, कितना एज रहता है, उन sixty five years of age रहता है, ठीक है। रिमूवल कैसे होता है, सब आपको पढ़ के जाना है, ठीक है, छोड़ना कुछ नहीं है, जो सिलेबस में नहीं बस वो छोड़ के आप आ सकते हो, ऑब्वियस बात है, ठीक है। Supreme court power judicial review जो है ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बस स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू आ सकता है, जो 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 चैप्टर कोर्ट वाला पढ़ के जाएगा मैं उसे उसके लिए कह रहा हूँ, ठीक है। चलिए सेम आपको हाई कोर्ट में भी है, ठीक है, जो जो था सबऑर्डिनेट कोर्ट शायद आ रहा नहीं है, तो चलो अब हम आते हैं कहाँ पे, हमारा हमारा हिस्ट्री पार्ट में, ठीक है। देखिए हिस्ट्री में पहला चैप्टर में क्या किया है, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है। तो पॉलिटिकल जो कॉजेज़ है वो आपको याद ऑब्वियस बात करके जाना रहेगा, ठीक है। चैप्टर वन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है, इससे हाई चांसेस आने का। चैप्टर वन पढ़ लीजिएगा। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो पार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है, दो नंबर में आ सकता है। एनेक्सेशन ऑफ अवध किस लिए हुआ था, ठीक है। फिर मेरे जैसे मेरा क्वेश्चन आया था दो नंबर का कि कौन कौन से राज्य डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में उस टाइम पड़े थे, जैसे झांसी हुआ, सतारा हुआ, नागपुर हुआ। तो तीनों पॉइंट लिखोगे तब दो मार्क्स मिलेगा, दो लिखोगे तो दो नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है, याद रखिए डेढ़ डेढ़ नंबर के यहाँ हो जाते हैं, ठीक है, तीनों लिखने पड़ेंगे आपको, please noted. Annexation of Awadh क्यों था, रिलीजियस सोशल कॉजेज आपको याद करना पड़ेगा, ये सब इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए। इकोनॉमिक कॉजेज जैसा कि सिलेबस में दिया हुआ है, मिलिट्री कॉजेज पढ़ना पड़ेगा आपको। बाकी इस चैप्टर में और कुछ इंपॉर्टेंट उतना है नहीं, ठीक है। रिजल्ट विजल्ट तो आ रहा नहीं है, आपको पढ़ना नहीं होगा, चले जाइए नेक्स्ट। फैक्टर्स, हाँ राजा राम मोहन रॉय का प्लीज़ कंट्रीब्यूशन पढ़ लीजिएगा, ज्योतिबा फुले जी का कंट्रीब्यूशन आप पढ़ लीजिएगा, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा।
Role of press is very important. अगर वो चैप्टर से आया, समझ रहे हो ना, चैप्टर अगर वो चैप्टर फंसा तो आपको ये क्वेश्चन पूछेगा। इंपॉर्टेंट जो है प्रेस रोल का बहुत एक्ट, बहुत <clears throat> तगड़ा रोल है उनका, तो वो आप पढ़ लीजिएगा। और इस चैप्टर में इमी, हाँ, नेशनल, इंडियन नेशनल कांग्रेस हम लोग का इतिहास का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव कहते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस का, वो तो आपको ज़रूरी है, ठीक है। और यहाँ कुछ है नहीं। दादा भाई नौरोजी का कंट्रीब्यूशन पढ़ लीजिएगा, सुरेंद्रनाथ बनर्जी का कंट्रीब्यूशन पढ़ लीजिएगा, कंट्रीब्यूशन भी सबका याद कर लीजिएगा, सिलेबस में दिया हुआ इसलिए, ठीक है, और दिया हुआ। और मेरे टाइम में इनका पूछा गया था ज्योतिबा फूले जी का, ठीक है, तो अब रिस्क नहीं ले सकते किसका पूछ ले, ठीक है। ऐसे ही सिलेबस का मैं भरास कभी भी निकाल सकता आप पे <laughs> सॉरी, ठीक है। गोखले जी का कंट्रीब्यूशन पढ़ लीजिए, ज़्यादा इस चैप्टर में कुछ नहीं पढ़ना, बस कंट्रीब्यूशन पढ़ते हुए निकल जाइएगा, ठीक है, और कुछ नहीं, क्योंकि आप मेकअप कर रहे हो कंटेम्प्रेरी में, मैंने कहा था दो क्वेश्चन कंटेम्प्रेरी का कर लेना, ठीक है, हो गया। चलिए यहाँ पे आपका आता है क्या है, causes of assertive, assertive nationalism, ठीक है। इसका आप कोई भी तीन पॉइंट याद कर लो काफ़ी है, छः का छः करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी तीन पॉइंट, ठीक है, काफ़ी है। चलो अब यहाँ से ये नेक्स्ट ये पॉइंट छोड़ दो, ठीक है। तिलक्स कंट्रीब्यूशन यहाँ पे आ गया, बिपिन चंद्रपाल्स कंट्रीब्यूशन, ठीक है, लाला लाजपत राय कंट्रीब्यूशन। बाप बच्चों ये वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, ठीक है, मैं आप ही के लोग के लिए कर रहा हूँ, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको एक ब्रीफ आइडिया हो जाए मेरे को क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, ठीक है। देखिए reason behind partition, partition India का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, अगर ये चैप्टर आता है तो पार्टीशन ऑफ बंगाल श्योर आएगा, ठीक है, श्योर आएगा, प्लीज़ मेरा बात याद रखिएगा। रिएक्शन ऑफ पार्टीशन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप फिर भी रीड कर सकते हैं, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि रिएक्ट क्या था, लेकिन हाँ व्हाट पार्टीशन का कॉजेज क्या था बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और नेक्स्ट चैप्टर आ जाता है मुस्लिम लीग में आ जाता है। मुस्लिम लीग में आपको कुछ नहीं पढ़ना रहेगा, यहाँ पे सिर्फ उतना इंपॉर्टेंट मुस्लिम लीग में एक्चुअली कुछ है नहीं। आपका जो पार्ट आता है वो ऑब्जेक्टिव था, ठीक है, ऑब्जेक्टिव ऑफ मुस्लिम लीग जो आएगा वो आपका आएगा। ऑब्जेक्टिव कहाँ है देख लेते हैं एक सेकेंड, इस चैप्टर भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। नेशनल मूवमेंट आया, गांधी नॉन वायलेंस, हाँ एक <clears throat> ये पार्ट जो चैप्टर मैं बता दे रहा हूँ आपको, national movement, non cooperation, civil disobedience, इसमें आपको पूछ सकता है रॉलेट एक्ट को डिफाइन करना, रॉलेट एक्ट क्या था, चौरी चौरा एक्ट क्या, चौरी चौरा में क्या हुआ था, जलियांवाला बाग में क्या था, स्वराज सत्याग्रह में क्या था, Khilafat movement very important, very very important, कौन दोनों थे, टू मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है कि दो कौन कौन दोनों, अ, ही, अ, उन्हें हीरोज़ कहा जाता है उस टाइम के लिए, जो कि खिलाफत मूवमेंट में इन्वॉल्व थे, शौक अली ब्रदर्स, शौकत अली, मोहम्मद अली शायद, ठीक है, शौकत अली था ना, मैं पढ़ा बहुत पहले पढ़ा था, तीन चार साल हो गए ना पढ़े, भूल गया, ठीक है, मोहम्मद, हाँ ठीक, मोहम्मद अली, शौकत अली, ठीक ही बोला मैं, ठीक है। तो खिलाफत मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उतना, और बाकी इस चैप्टर में उतना कुछ इंपॉर्टेंट, ये कुछ पढ़ लीजिएगा आपका जो मैंने बोला, खिलाफ, खिलाफत मूवमेंट, चौरी चौरा, ठीक है, नॉन कॉरपोरेशन, स्वदेशी मूवमेंट और आपका रॉलेट एक्ट, ये सब आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन रहेगा, व्हाट इज़ रॉलेट एक्ट, ठीक है।
और यहाँ पे क्रिप्स मिशन उतना कुछ है नहीं, तो क्रिप्स मिशन उतना कुछ पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, फॉरवर्ड ब्लॉक का जो फॉरवर्ड ब्लॉक क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था, ऑब्जेक्टिव मैंने बोला था आपको सब चीज़ का पढ़ लीजिएगा, दो ऑब्जेक्टिव पूछेगा दो मार्क्स के क्वेश्चन में, ठीक है, वो पार्ट आप देख लेना। और तो यहाँ पे कुछ है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट आता, हाँ आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आता है कैबिनेट मिशन वाला चैप्टर में। कैबिनेट मिशन में क्या पूछेगा मैं बता रहा हूँ आपको। <clears throat> सॉरी, हम माउंटबैटन प्लान जो था वो बंगाल पंजाब वाला जो पार्ट है ना, सिंध नॉर्थ वेस्ट जो कैसे डिवाइड किया था, ये क्वेश्चन पूछेगा, पूछ सकता है, ठीक है। तो आप मान लो पूछ लेगा जैसे सिंध वाला पार्ट और बंगाल एंड पंजाब वाला पार्ट, तो आपको दो मार्क्स वाला बताना पड़ेगा। लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकता है। Indian Independence Act is very important, very very important. मेरे टाइम का क्वेश्चन था 2017 में and it is gonna come. अगर ये चैप्टर आता है तो इस चैप्टर से क्वेश्चन श्योर आएगा, ठीक है। और इस चैप्टर से कुछ नहीं, अब यहाँ से आपका कंटेम्प्रेरी स्टार्ट होता है, ठीक है। कंटेम्प्रेरी में बच्चा जो सिलेबस में आपको, अगर मैंने बोला था जो कंटेम्प्रेरी पढ़ के जाओगे तो पूरा जो सिलेबस में आपको हर चीज़ पढ़ना रहेगा। यूएन में से जो यूनेस्को वीनेस्को है सिर्फ उसका फुल फॉर्म आएगा, तो वन मार्क्स क्वेश्चन में आप एब्रीविएशन प्लीज़ पढ़ लेना कि यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है, यूएनए का फुल फॉर्म क्या है, हु कहाँ पे, हेड क्वार्टर्स कहाँ पे, प्लीज़ प्लीज़ पढ़ लेना हेड क्वार्टर्स कहाँ पे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे कंटेम्प्रेरी भी आपको कंटेम्प्रेरी थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। मेरा अगर बात मानो तो कंटेम्प्रेरी प्लीज़ थोड़ा पढ़ के जाना, ताकि दो क्वेश्चन जो लास्ट के वो आप पूरा मारो, बाकी ऊपर से अपना आप गैम्बल कर लेना कि भाई मेरा ये फंसा ये फंसा, क्योंकि पढ़ना तो पूरा है, ठीक है। बट कंटेम्प्रेरी का दो लिखा हुआ है कि भाई इससे इससे आएगा, फर्स्ट वर्ल्ड वार से आएगा, सेकंड वर्ल्ड वार से आएगा, नहीं तो सेकंड वर्ल्ड वार यूएनओ या फर्स्ट वर्ल्ड वार यूएनओ, ठीक है। तो ये रहा हमारा, एक सेकेंड क्या हुआ, तो हमारा ये रहा वीडियो, ये रहा हमारा हिस्ट्री का ये वीडियो था, ठीक है। तो ऐसे ही आपको पढ़ना है ताकि you get the, you get you score the best marks, ठीक है। और अगर कोई भी डाउट हो हमारे TELEGRAM CHANNEL को आप प्लीज़ ज्वाइन करो, और ठीक है वहाँ पे हमें हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट करो कि सर मुझे यहाँ प्रॉब्लम है, इस चैप्टर प्रॉब्लम है, आप समझाइए, तो हम आपको इंडिविजुअली समझाएंगे, ठीक है, कि हाँ बच्चा यहाँ प्रॉब्लम वहाँ प्रॉब्लम है। और कोई भी प्रॉब्लम है या फिर मेरे कुछ मैंने कुछ मिस आउट कर दिया इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है, ताकि मैं उसे मेक ओवर कर पाऊँ, ठीक है। हमारा TELEGRAM CHANNEL को प्लीज़ ज्वाइन करिए, इस वीडियो को like, like subscribe and share ज़रूर करिए ताकि हमें और मोटिवेशन मिले। अगर बच्चों को पसंद आए प्लीज़ शेयर करिए, और भी लड़कों को फ्रेंड को अपना इस वीडियो को देखने बोलिए ताकि मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको कुछ फ़ायदा हो जाए, ठीक है। नथिंग इज़ पेड, यहाँ पे TELEGRAM CHANNEL पूरा फ्री है, बस आपको आना है, आपको डाउट्स क्लियर करना है, दैट्स इट, कुछ नहीं करना आपको, ठीक है। तो वीडियो शायद थोड़ा लंबा हो गया, प्लीज़ आप इसे पूरा देखना, ठीक है, तभी आपको समझ आएगा। पूरा देख लेना, पूरा देख ही लेंगे तभी तो यहाँ पे आए होंगे ना, <laughs> सॉरी, ठीक है। चलिए तो इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you very much, all the best, God bless you, bye.